नमस्कार, मैं ANAND KUMAR KHATRI। आज के हमारे लेक्चर का विषय है TRICHOMONAS। वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन। संघ प्रोटोजोआ, सब फाइलम उपसंघ सार्कोमेस्टिगोफोरा, अधिवर्ग super class Mastigophora, class Zoomastigophora, order गण ट्राइकोमोनेडिडा, जीनस TRICHOMONAS, species vaginalis. TRICHOMONAS एक कशाभित परजीवी है जो मनुष्य व स्तनधारियों में पाया जाता है। इसके द्वारा ट्राइकोमोनियसिस नामक रोग उत्पन्न होता है। TRICHOMONAS होमिनिस मनुष्य में वृद्धांत्र में पाया जाता है, कोलन रीजन के अंदर। TRICHOMONAS बकेलिस मनुष्य के मुख में पाया जाने वाला परजीवी है। TRICHOMONAS वेजाइनलिस मादा की वेजाइना में पाया जाता है, जनन मूत्र मार्ग में। TRICHOMONAS होमिनिस व TRICHOMONAS बकेलिस एक अरोगजनक नॉन पैथोजेनिक जातियां हैं। TRICHOMONAS गैलेनी कबूतरों व फाख्तों के परजीवी हैं। TRICHOMONAS गैलिनेरम पक्षियों की बड़ी आंत्र का परजीवी है एवं यह टर्की, मुर्गी आदि पक्षियों में पाया जाता है। TRICHOMONAS फीटस पालतू मवेशियों में पाया जाता है। स्वभाव व आवास। TRICHOMONAS एक अविकल्पी अंतःपरजीवी ऑब्लिगेट एंडोपैरासाइट परजीवी है एवं यह एक बहुकशाभिक जाति है, मल्टीफ्लैजिलेट। TRICHOMONAS वेजाइनलिस एक रोगजनक जाति है जो कि मूत्र जनन मार्ग में पाई जाती है और TRICHOMONAS बकेलिस मुख गुहा में पाई जाती है। संरचना। यह परजीवी केवल ट्रोफोजोइट अवस्था में ही पाया जाता है एवं इसकी पुट्टी सिस्ट अवस्था अनुपस्थित होती है। इसकी आकृति अंडाकार या नाशपाती के समान होती है। इसके ट्रोफोजोइट्स की लंबाई 10 से 12 माइक्रोन तक होती है एवं इसकी चौड़ाई 70 माइक्रोन तक होती है। इसके अग्र गोल सिरे की ओर एक केंद्रक पाया जाता है। केंद्रक में अनेक केंद्रिकाएं पाई जाती है। केंद्रक के एक और अग्र सिरे पर कोशिका मुख साइटोस्टोम पाया जाता है। अग्र सिरे में ब्लेफेरोप्लास्ट से 3 से 5 कसाब निकले रहते हैं जो कि स्वतंत्र होते हैं। एक मोटा कसाब ब्लेफेरोप्लास्ट से निकलकर पश्च सिरे की ओर बढ़ता है एवं पार्श्व में तरंगित झिल्ली अंडुलेटिंग मेम्ब्रेन द्वारा शरीर से जुड़ा रहता है। पश्च कसाब पश्च सिरे पर स्वतंत्र होता है। तरंगित कला को आलंबित प्रदान करने के लिए, को आलंबन प्रदान करने के लिए इसके आधार पर एक छड़ के समान संरचना पाई जाती है जिसे कोस्टा कहते हैं। इसके शरीर के मध्य में एक छड़ के आकार की रचना पाई जाती है जिसे एक्सोस्टाइल कहते हैं। एक्सोस्टाइल पश्च सिरे से एक नुकीली पूंछ के रूप में बाहर निकला रहता है जिसे सूक स्पाइक कहते हैं। सूक परजीवी को मतलब TRICHOMONAS को परपोषी के साथ आसंजन में सहायता करता है, जुड़ने में सहायता करता है। आधार कणिका या ब्लेफरोब्लास्ट से जुड़ी दो मुग्धकार संरचनाएं पाई जाती हैं जिन्हें परा आधारिकाएं पैराबेसल बॉडीज कहते हैं। TRICHOMONAS होमिनिस में आगे की ओर पाँच व पीछे की ओर एक कसाब पाया जाता है और TRICHOMONAS बकेलिस या TRICHOMONAS टेनेक्स में आगे की ओर तीन कसाब पाए जाते हैं जबकि पश्च कसाब अनुपस्थित होता है। जनन TRICHOMONAS में अनुदैर्ध्य द्विखंडन द्वारा जनन होता है। इस द्विखंडन के दौरान केंद्रक विभाजन कोशिका विभाजन कोशिका द्रव्य विभाजन की तुलना में अधिक तीव्र होता है, जिसके परिणाम स्वरूप इस दौरान बहुकेंद्रिकाय अवस्था दिखाई देती है। इसमें पुष्टि या सिस्ट का निर्माण नहीं होता, अतः संक्रमण ट्रोफोजॉइट अवस्था द्वारा ही होता है। TRICHOMONAS वेजाइनलिस का संक्रमण लैंगिक संसर्ग सेक्सुअल इंटरकोर्स के द्वारा होता है। अन्य जातियों का संक्रमण व्यक्तिगत स्पर्श के द्वारा होता है। रोगजनकता TRICHOMONAS द्वारा उत्पन्न रोग को ट्राइकोमोनिएसिस कहते हैं। TRICHOMONAS वेजाइनलिस एक रोगजनक जाति है जबकि TRICHOMONAS बक्केलिस व TRICHOMONAS होमिनिस एक अरोगजनक जातियां हैं। TRICHOMONAS वेजाइनलिस पुरुष व स्त्रियों में मूत्रजनन मार्ग में पाया जाता है एवं पुरुषों की तुलना में यह मादाओं में अधिकता से पाया जाता है। स्त्रियों में वेजाइना में पाया जाता है जिसके कारण वेजाइना की म्यूकोसा नष्ट हो जाती है व उस जगह जलन व सूजन उत्पन्न हो जाती है। इस रोग से ग्रसित महिलाओं की वेजाइना से एक तरल का स्राव होता है। पुरुषों में इसके संक्रमण मूत्रजनन मार्ग व प्रोस्टेट ग्रंथि में पाया जाता है। इस रोग का संचरण लैंगिक संसर्ग के दौरान होता है। उपचार इस रोग के उपचार या ट्रीटमेंट हेतु मेट्रोनिडाजोल युक्त यौगिक युक्त औषधियों का प्रयोग किया जाता है। डाई आयोडोहाइड्रोक्सीक्विनिन व पोविडोन आयोडीन यौगिकों युक्त औषधियों का प्रयोग भी किया जाता है। इस रोग के उपचार हेतु दोनों लैंगिक साथियों को औषधियाँ दिया जाना जरूरी होता है।
रोध का उपयोग करने से भी इस रोग के बचाव में सहायता मिलती है। This is the diagram of the TRICHOMONAS, जिसमें एंटीरियर रीजन और पोस्टीरियर रीजन में पोस्टीरियर फ्लैजिलम, आगे एंटीरियर में एंटीरियर फ्लैजिलम, पैराबोसल बॉडीज, पराकशाभीय पिंड और साइटोस्टोम, कोशिका मुख केंद्रक, केंद्रक में केंद्रिकाएं, एंडोसोम्स, कोस्टा और तरंगित झिल्ली, एक्सोस्टाइल सभी इसमें क्लियर कट दिखाई दे रहे हैं। नाशपाती के आकार का ये है क्लियर कट। धन्यवाद।